आज मैं मौनी अमावस्या के संदर्भ में चर्चा करना चाहूँगा। Mauni Amavasya कब है और इसका महत्व क्या है? इस वर्ष 2021 में मौनी अमावस्या 11 फरवरी को पड़ा है। हालाँकि इसकी शुरुआत 10 फरवरी की रात एक बजकर आठ मिनट से प्रारंभ होकर 11 फरवरी की रात्रि बारह बजकर पैंतीस मिनट तक चलेगा। इसका विशेष महत्व होता है। मौनी अमावस्या माघ माह के कृष्ण पक्ष की तिथि को मनाया जाता है। इसमें स्नान करना उत्तम माना जाता है। गंगा स्नान करना पवित्र माना जाता है। इस दिन मनु का जन्म हुआ था, जिसे प्रथम पुरुष कहा जाता है। तिल का दान देना, तिल का लड्डू दान देना उत्तम माना गया है। इसमें पितरों का पिंड दान किया जाता है, जिससे पितर प्रसन्न होते हैं। मौनी अमावस्या के दिन पीपल में जल चढ़ाना उत्तम माना गया है, क्योंकि पीपल के अग्र भाग में भगवान ब्रह्मा का निवास होता है, तना में भगवान शिव का वास होता है और जड़ में भगवान विष्णु का वास होता है। इस तरह से देखा जाए तो मौनी अमावस्या का विशेष महत्व माना गया है। आज भारतवर्ष में मौनी अमावस्या के शुभ अवसर पर लोग गंगा स्नान कर रहे हैं, जिससे पुण्य की प्राप्ति होती है और दान देकर अपने श्रद्धालुओं को खुश रखने की परंपरा है। ऐसा माना जाता है कि इस दिन जो गरीब हैं उनको ऊनी वस्त्र भी दान दिया जाता है। यही मौनी अमावस्या का महत्व बताया गया है। बहुत बहुत धन्यवाद।